नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। ugc net exam 2023 history practice set 408, जिसकी परीक्षा 21 फरवरी से 10 मार्च 2023 को निर्धारित की गई है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी प्रीवियस ईयर्स या इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 407 तक का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ जिसका नाम है यूजीसी नेट इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से पिछले 407 प्लस प्रीवियस ईयर्स के पेपर भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। यहां पर पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रम में लगाइए और नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला दिया है इसमें यानी ए नंबर कल्याणी के चालुक्य राज्य का पतन, और दूसरा दिया यानी बी नंबर चार राजेंद्र चोल द्वारा श्रीलंका पर विजय प्राप्त करना, और सी है यादव राज्य देवगिरी का दिल्ली सल्तनत में विलय, और डी है वेनिस के यात्री मार्को पोलो का दक्षिण भारत की यात्रा। तो इसमें कालक्रम यानी इस घटना के अनुसार कालक्रम आपको लगाना है इसमें सबसे पहले। तो चलिए देखते हैं इसमें कल्याणी के चालुक्य का पतन। तो कल्याणी के चालुक्य का पतन हुआ था ग्यारह सौ नवासी ईस्वी में। कब हुआ था कल्याणी के चालुक्य का पतन? कब हुआ था? ग्यारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। इसके बाद देखिए दिया है राजेंद्र चोल द्वारा श्रीलंका पर विजय प्राप्त करना। तो राजेंद्र चोल जो है श्रीलंका पर विजय प्राप्त किया था, संपूर्ण श्रीलंका को, और अपने साम्राज्य में मिला लिया था। तो ये क्या था एक हजार चौदह, एक हजार चौदह ईस्वी से चौवालीस ईस्वी के बीच में। तो ये डेट है इसका, इसको याद रखिएगा, एक हजार चौदह से एक हजार चौवालीस। इसके बाद देखिए यादव राज्य देवगिरी का दिल्ली सल्तनत में विलय। तो यादव राज्य दिल्ली सल्तनत में विलय किया गया था ये गयासुद्दीन तुगलक के समय में 1320 से 25 ईस्वी, इसका डेट है 1320 से 25 ईस्वी। और वेनिस के यात्री मार्को पोलो की दक्षिण यात्रा, तो वेनिस का जो निवासी था मार्को पोलो, और दक्षिण में पांड्य राज्य के शासनकाल में आया था। ये कब आया था? बारह सौ बानवे तिरानवे मिलता है इसका।
बारह सौ बानवे तिरानवे, ये डेट है इसका। तो इस डेट से मिलाएंगे तो आपका जो सही आंसर है वह आंसर आपका बी वाला आंसर आपका सही बैठता है। यानी पहले बी आपका राजेंद्र चोल, इसके बाद एक कल्याणी के चालुक्य, इसके बाद डी बारह सौ बानवे छियानवे, इसके बाद सबसे लास्ट में यादव राज्य देवगिरी दिल्ली सल्तनत में विलय। तो बी वाला ऑप्शन आपका सही क्रम है, कालक्रम इसका, तो बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं। यहां पर दिया है निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में फिरोज शाह तुगलक की नहर योजना का विस्तृत विवरण मिलता है? तो नहर योजना का विस्तृत विवरण मिलता है, ये पूछा जा रहा है कौन सा ग्रंथ है। दिया है फुतुहात फिरोज शाही, तारीख मुबारक शाही, तारीख फिरोज शाही, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह है तारीख फिरोज शाही, तारीख फिरोज शाही। तो इस ग्रंथ में जो है फिरोज शाह तुगलक की जो नहर योजना है इसके बारे में विस्तृत रूप से जानकारी मिलती है। और अगर इसका राइटर पूछेगा तारीख फिरोज शाही का राइटर कौन है, तो शम्से सिराज अफीफ इसका राइटर था, जो इस पुस्तक में इसकी जानकारी देता है। हाँ, और भी इसमें अगर जान लीजिए फुतुहात फिरोज शाही अगर बात करें तो ये फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है और स्वयं इसके रचना जो किया था फिरोज शाह तुगलक ने किया था और एक प्रकार से आत्मकथा है। और तारीख मुबारक शाही इसकी बात करें तो तारीख मुबारक शाही की रचना जो है याहिया बिन अहमद सरहिंदी ने किया था और इसको जो है सैयद वंश का एक शासक था जिसका नाम था मुबारक शाह, इसके संरक्षण में था ये। और तारीख फिरोज शाही अभी आपको बताए हैं शम्से सिराज अफीफ इसके पुस्तक की रचना किया था जिसमें नहर के विस्तृत वर्णन मिलता है। तो यहाँ पर मिल विस्तृत नहर का, तो इसका राइट आंसर तीसरा वाला सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन आते हैं इसमें अलाउद्दीन खिलजी के सुधारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इसमें विचार करना है, विचार करके आपको नीचे कूट के माध्यम से सही उत्तर चयन करना है। इसमें कौन सा सही उत्तर चयन होगा। दिया है जागीरों में दी गई समस्त राजस्व मुक्त भूमि को जब्त करना, ये तो सही है हंड्रेड परसेंट। बी दिया है अपनी सेना में दाग और चेहरा को लागू करना, तो दाग और चेहरा को लागू करना ये भी आपका सही है, तो ए और बी सही है इसमें। इसके बाद दिया है इसमें बड़े अमीरों और सेनापतियों को इक्ता को समाप्त करना, तो इक्ता को समाप्त नहीं किया था, ये गलत है। चौथा दिया है इसमें यानी डी, शराब की सार्वजनिक बिक्री पर पाबंदी लगाना, तो ये भी सही है, शराब की सार्वजनिक की जो बिक्री था इस पर पाबंदी भी लगाया था अलाउद्दीन खिलजी। तो इसमें सी वाला ऑप्शन गलत है। इसके बाद ए, बी और डी जिसमें ऑप्शन होगा वही सही होगा। तो ए बी डी आपका तीसरा वाला ऑप्शन कोट इसमें सही बैठेगा। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से अलवार संत कौन थे? अलवार संत कौन थे? दिया है अप्पार, कुलशेखरा या संबदार या वेंकटनाथ। तो इसमें अलवार संत पूछा जा रहा है, तो इसमें आपका राइट आंसर दूसरा सही होगा कुलशेखरा। ये जो है अलवार संत थे। तो कुलशेखरा एक अलवार संत थे। अलवार ये जो वैष्णव धर्म के उपासक इनको कहा जाता है। इसके अलावा अप्पार, समदार और वेंकटनाथ ये तीनों लोग जो है नयनार संत थे और ये शैव धर्म की उपासना से संबंधित थे। तो अलवार और नयनार ये दक्षिण भारत के दो प्रमुख संप्रदाय थे। तो अलवार वैष्णव धर्म से और नयनार जो है शैव धर्म के उपासक थे। तो यहाँ पर अलवार संत पूछा है तो कुलशेखरा। क्वेश्चन नंबर पांच पर आते हैं। मार्को पोलो की पुस्तक मुख्य रूप से वर्णन करती है। मार्को पोलो की पुस्तक जो है मुख्य रूप से वर्णन करती है, क्या वर्णन करती है? दक्षिण भारत के राजनीतिक इतिहास या दक्षिण भारत का आर्थिक इतिहास या दक्षिण भारत का सांस्कृतिक इतिहास या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मार्को पोलो की जो पुस्तक है ये मुख्य रूप से वर्णन करती है, तो ये करती है दक्षिण भारत का आर्थिक इतिहास के बारे में। तो दूसरा इसमें सही होगा दक्षिण भारत के आर्थिक इतिहास के बारे में। तो ये वेनिस का यात्री था मार्को पोलो और अपनी पुस्तक में मुख्य रूप से जो है दक्षिण भारत का जो आर्थिक है उसके इतिहास का वर्णन किया है। और यह जो है तेरहवीं शताब्दी के अंत में यानी बारह सौ तिरानवे ईस्वी में पांड्य देश में आया था। और उस समय अगर शासक पूछेगा पांड्य शासक कौन था, तो भारवर्मन कुलशेखर था पांड्य शासक। और मार्को पोलो को अगर देखा जाए तो इसको जो है मध्यकालीन यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। और आर्थिक लिखने के कारण था इसका, देखिए उसके अनुसार ये बताया जाता है कि जो भारतीय अपना बहुत सा पैसा जो है घोड़ों को खरीदने में खर्च करते थे। और उसके अनुसार जो पांड्य राज्य था वहाँ पर मोतियों के लिए प्रसिद्ध था और उसने काके वंश की महिला शासिका थी रुद्रमा देवी का भी उल्लेख मिलता है इसमें। तो कुल मिलाकर जो है दक्षिण भारत के आर्थिक इतिहास के बारे में वर्णन करता है ये मार्को पोलो, जो घोड़ों के पैसा को लेन देन को लेकर। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्न विदेशी यात्रियों की दक्षिण भारत की यात्रा को तिथि क्रमानुसार क्रम में लगाते हुए दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। इसमें कौन यात्री कब आया था इसका सही आंसर आपको लगाना है और यह लगाएंगे आप जब आपको डेट सही पता होगा तब। तो चलिए बताते हैं इसमें एती ए निकितीन, ए निकितीन जो है ये कब आया था? ये आया था 1470 ईस्वी में। कब आया था ये? 1470 ईस्वी में। 1470 ईस्वी में आया था ए निकितीन। और यह जो है रूस का यात्री था। कहाँ का था ये? ये रूस का यात्री था, रूस का यात्री था। और बहमनी साम्राज्य में मोहम्मद तृतीय के शासनकाल में आया था ये। इसके बाद दूसरा देखिए फीजर फेडरिक, सॉरी सीजर फेडरिक है, फीजर नहीं, सीजर फेडरिक। और यह जो है पुर्तगाल का यात्री था और यह आया था विजयनगर भ्रमण करने के लिए, विजयनगर में आया था। और ये कब आया था? 1565 ईस्वी में। कब आया था? 1565 ईस्वी में। तालीकोटा का युद्ध हो रहा था उसी के समय आया था ये। इसके बाद अब्दुल रज्जाक की बात करें तो अब्दुल रज्जाक फारस का यात्री था और विजयनगर साम्राज्य में आया था देवराय द्वितीय के शासनकाल में। और कब आया था? 1443 ईस्वी में। 1443 ईस्वी में आया था ये। इसके बाद लास्ट वाला है डोमिंगो पायस। तो डोमिंगो पायस एक इटली का यात्री था और यह जो है विजयनगर साम्राज्य जो शासक थे कृष्ण देवराय के शासनकाल में आया था और ये आया था 1520 ईस्वी में। कब आया था? 1520 ईस्वी में। तो इस क्रम से आप जो है आंसर इसका मिला सकते हैं, इस डेट से कौन पहले आया था। तो आपका जो इसमें आंसर बैठेगा तो सबसे पहले ए यहाँ पर लिख लेते हैं, ए, ए यानी 1470। इसके बाद नहीं ए नहीं है, डी होगा सबसे पहले। सबसे पहले 1565 सबसे पहले आपका हो जाएगा, नहीं बी वाला, हाँ ये बी है ना, इसमें सबसे पहले बी हो जाएगा आपका, बी के बाद ए हो जाएगा, इसके बाद डी 1520 और लास्ट में आपका हो जाएगा बी, लास्ट में हो जाएगा आपका सी।
ऊपर नीचे एक क्रम हो गया है इसलिए सही नहीं बैठ रहा है। तो आपका राइट आंसर अगर देखेंगे इस क्रम में तो बी ए डी सी, तो बी ए डी सी आपका जो राइट आंसर है वह है 4 नंबर सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 7 है सुमेलित करने वाला। चलिए इसको सुमेलित करते हैं। एक तरफ स्थानों के पुराने नाम है, एक तरफ आधुनिक नाम है। वरन, वरन जो है का आधुनिक में क्या नाम है? तो देखिए बरन जो है आधुनिक में ये बुलंद शहर नाम है इसका। क्या नाम है? बुलंद शहर। तो बरन जो है सल्तनत कालीन शहर का नाम था, सल्तनत काल के समय में बरन, और वर्तमान में अगर देखा जाए तो बुलंद शहर है जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। इसके बाद कराचिल, तो कराचिल भी एक प्रकार से सल्तनत कालीन शहर का नाम था, वर्तमान में इसका नाम है कुल्लू। क्या नाम है? वर्तमान में कुल्लू, और यह कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। इसके बाद तबर हिंद, तबर हिंद का जो है आधुनिक नाम क्या है? तो तबर हिंद का आधुनिक नाम भटिंडा है। क्या है? भटिंडा। और यह जो है तबर हिंद एक मुगल कालीन शहर का नाम था और जिसे वर्तमान में भटिंडा के नाम से जाना जाता है, और भटिंडा वर्तमान में कहाँ पर है? पंजाब में है। इसके बाद पट्टन, पट्टन का जो है आधुनिक नाम क्या है? तो पट्टन का आधुनिक नाम आपका है अहिलवाड़। क्या नाम है? अहिलवाड़। और ये एक प्रकार से मध्यकालीन शहर था और इसका वर्तमान में नाम अहिलवाड़ है और यह जो है गुजरात राज्य में है। इस प्रकार ये सुमेलित है। तो इसमें आपका राइट आंसर दूसरा वाला ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर 8 है, 8 नंबर, गयासुद्दीन द्वारा तुगलक वंश की नींव रखने से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछा जा रहा है इसमें, गयासुद्दीन तुगलक वंश की नींव रखने के संबंध में सही नहीं है, इसको ध्यान दीजिएगा। सिंहासनारूढ़ होते समय गयासुद्दीन के अधिकार को एकमत से स्वीकृत किया गया था, ये तो सही है। गयासुद्दीन के पास भारी गिनती में वफादार सिपाही थे जिन्होंने उसे समर्थन दिया, ये भी सही है। सल्तनत की स्थिरता के लिए दिल्ली में लोगों ने भारी योगदान दिया, ये भी सही है। सल्तनत का खजाना जो उसे विरासत में मिला था सुदृढ़ था, बहुत सुदृढ़ था। ये वाला ऑप्शन जो है गलत है, तो चौथा आपका आंसर इसमें होगा, नहीं पूछा ये। क्वेश्चन नंबर 9 नंबर पर आते हैं, कथन कारण से क्वेश्चन है।
यहाँ पर कथन दिया है कि दिल्ली के सल्तनत काल में शासकीय अधिकारियों का व्यवहार शरीयत द्वारा संचालित होता था। तो ये तो गलत है, शरीयत द्वारा संचालित नहीं होता था। यद्यपि दिल्ली के जो अधिकांश सल्तनत के अधिकांश जो शासक थे वो खलीफा को मान्यता देते थे और शासन जो है खलीफा के नियंत्रण में नहीं था और भारत के शरीयतों के नियमों को पूरी तरह पालन नहीं करते थे। तो ये गलत है आपका। दूसरा देखिए कारण दिया इसमें, राज्य का ध्येय संपूर्ण देश को दारुल हर्ब से दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना न था। तो ये तो सही है आपका, यानी राज्य का जो उद्देश्य था इस्लाम की रक्षा और विस्तार करना आवश्यक था, परंतु दारुल इस्लाम में भारत को बदलना नहीं था। तो ये आपका कथन सही है। तो इसमें आपका जो आंसर होगा चौथा होगा, ए गलत है और आर आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 10 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, शेख सफरुद्दीन याहिया मनहेरी सॉरी मनेरी सूफी सिलसिले से संबंध रखते थे। तो शेख सफरुद्दीन याहिया मनेरी सूफी सिलसिले से संबंध रखते थे। किस सूफी सिलसिले से संबंध रखते थे? फिरदौसी, चिश्ती, सुहरावर्दी या नक्शबंदी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर फिरदौसी से। तो शेख सफरुद्दीन याहिया मनेरी फिरदौसी सिलसिले के सूफी संत थे और इसने जो है इनके जो है बिहार के मनेर नामक स्थान पर अपना खानकाह की स्थापना की थी और बिहार में सबसे अधिक प्रभाव जो है फिरदौसी सिलसिला का ही पड़ा था। तो इसमें आंसर आपका एक नंबर सही होगा। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।